So hello student, welcome to CBSE score rise. Now आज हम लोग डिस्कस करेंगे चैप्टर नंबर टू के और लेक्चर नंबर फाइव, जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे स्ट्रेंथ ऑफ एसिड और base by the use of pH scale. मतलब हम इस वाले इस वाले टॉपिक में पढ़ेंगे कि एसिड और बेस की स्ट्रेंथ कितनी कैसे निकाल सकते हैं, वो भी हम किसकी सहायता से निकालेंगे, पीएच स्केल। पहले आपने सुना होगा पीएच स्केल क्या होता है, तो उसका यूज करके किसी भी एसिड और बेस की क्या निकाल सकते हैं हम लोग, स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ मतलब कि क्या हुआ कि कोई भी एसिड कितना पावरफुल, आई मीन वो कितना उसका स्ट्रॉन्ग है कि वीक। पहले हम लोग पढ़ चुके हैं स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग वीक, वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग एसिड क्या होता है, वीक बेस और स्ट्रॉन्ग बेस क्या होता है, वो हम पढ़ चुके हैं। तो उसको कैसे पता करें कि वो कितना स्ट्रेंथ, उसकी कितनी पावर है, सो उसके लिए हम लोग क्या पढ़ते हैं, पीएच स्केल। ठीक है, सो यहाँ पर हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे कि जो प्योर वाटर होता है ना हमारा H two O, H two O आप जानते हो, ठीक है। वाटर यानी कि प्योर वाटर में क्या होता है, जो H प्लस होता है और OH माइनस, इन दोनों की जो कंसंट्रेशन होती है, कंसंट्रेशन का मतलब होता है कि उसकी आ, हिंदी में बोले तो सांद्रता। तो कोई जब प्योर वाटर की बात करते हैं, प्योर वाटर में हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन और हाइड्रोक्स हाइड्रोक्साइड आयन कंसंट्रेशन की जो, जो कंसंट्रेशन वो इक्वल अमाउंट में होती है। इक्वल होगी, इसका मतलब क्या होगा, वो न्यूट्रल हो गया। पता क्यों है न्यूट्रल, क्यों होता है वो, क्योंकि प्योर वाटर में जो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ हाइड्रोजन आयन होती है और concentration of hydroxide hydroxide ion होती है वो इक्वल होती है, इसलिए वो क्या होता है, वो न्यूट्रल रहता है। सो, हिंदी में बात करें जो शुद्ध जल होता है उसमें हाइड्रोजन आयन तथा हाइड्रोक्साइड आयन की सांद्रता क्या होती है, बराबर है। अगर दोनों H प्लस की सांद्रता यानी H प्लस कॉन्सेंट्रेशन और OH माइनस कॉन्सेंट्रेशन अगर इक्वल होगी तो वो सॉल्यूशन आपका कैसा होगा, न्यूट्रल। ठीक है, न्यूट्रल होगा, मतलब कि हिंदी में बोले तो उदासीन। समझ में आई बात। तो जो प्योर वाटर होता है ना तो वो एसिडिक सोल्यूशन होता है ना ही वो बेसिक प्रॉपर्टी होती है, वो ना तो एसिडिक होता है ना बेसिक। कैसा रहता है प्योर वाटर, न्यूट्रल, न्यूट्रल रहता है वो। समझ में आई बात इतनी। अब हम बात करते हैं एसिडिक, एसिडिक सोल्यूशन की। एसिडिक सोल्यूशन में क्या होता है, excess of in acidic solution, acidic solution excess of अब अगर हम प्योर वाटर को, अब अगर हम प्योर वाटर को छोड़ दें, अगर एसिडिक सोल्यूशन अगर आपका है, एसिडिक सोल्यूशन अगर है तो वहाँ पर आपका हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन क्या होती है, वो ज़्यादा होती है। अगर आपका सोल्यूशन कैसा है, एसिडिक सोल्यूशन है, तो वहाँ पर हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन क्या होगी, ज़्यादा होगी। बात समझ में आ रही बात? लेकिन अगर आपका सोल्यूशन कैसा हो, बेसिक सोल्यूशन हो, बेसिक सोल्यूशन होगा तो वहाँ पर कंसंट्रेशन किसकी ज़्यादा होगी, हाइड्रोक्साइड आयन की। वहाँ पर हाइड्रोक्साइड की कंसंट्रेशन क्या होगी, ज़्यादा, अगर वो कैसा हो, बेसिक सोल्यूशन हो। बात क्लियर है, इसको नोट कर लीजिए आप। तो 1909 में सोरेनसन नाम के साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या करा, एक पीएच स्केल बनाई। जैसे आपकी स्केल होती है ना जिससे हम लोग मेजर करते हैं, तो उसमें सेंटीमीटर में हम उसको किसी चीज़ को नापते हैं, मापते हैं, यानी कि ठीक है, उसी प्रकार से एक ऐसी पीएच स्केल बनाई, तो उससे हम लोग क्या मेजर कर सकते हैं कि आपका जो सोल्यूशन है वो एसिडिक सोल्यूशन है या फिर बेसिक सोल्यूशन है, यानी कि आपका कैसा विलयन आपका अम्लीय है या फिर क्षारीय है, वो किसके द्वारा आप लोग नाप सकते हैं, वो आपके पीएच स्केल के द्वारा। किसने डिस्कवर करा, सोरेनसन ने। किस किस ईयर में डिस्कवर करा, 1909 में आपको डिस्कवर करा। तो इन्होंने क्या करा, एक ऐसी स्केल बनाई जिसमें क्या बता सकते हैं हम लोग, उस पर क्या रिप्रेजेंट करा, एसिडिक सोल्यूशन बता दिया और बेसिक सोल्यूशन उस पर था। तो उसके द्वारा हम लोग हम लोग नाप सकते हैं कि आपका जो सोल्यूशन होगा वो क्या बेसिक होगा या फिर एसिडिक होगा। बात समझ में आ रही है। और जो पीएच आपका जो पीएच होता है ना किसी भी सोल्यूशन का, वो उसमें हाइड्रोजन आयन के कॉन्सेंट्रेशन के क्या सा होता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। दोबारा समझो, किसी भी सोल्यूशन का पीएच जो होगा वो हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा। मतलब कि अगर आपका हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन ज़्यादा है तो उसका पीएच कम होगा। बात समझ में आई। अगर वहाँ पर H plus की कंसंट्रेशन ज़्यादा है, यानी कि हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन ज़्यादा है तो पीएच कम है, और अगर H plus ion concentration कम है तो पीएच क्या होगा, ज़्यादा होगा। यहाँ पर जो पीएच आपका है ना, वहाँ पर P for power, potence, ये एक जर्मन वर्ड है, ठीक है, जर्मन वर्ड है, उससे क्या निकल के आता है, पावर, उसका मतलब होता है पावर। H मतलब होता है concentration of hydrogen ion, concentration of hydrogen ion. बात समझ में आ रही है, आप इतना नोट कर लीजिए। तो पीएच स्केल की डेफिनेशन क्या होगी, यहाँ पे देखेंगे पीएच स्केल की डेफिनेशन होगी the strength of acid और base measured on scale of number called pH scale. मतलब कि किसी पीएच स्केल का मतलब है किसी भी स्केल पर जो नंबर दे रखा है उस पर और वो स्ट्रेंथ बता रहा है किसी एसिड और बेस सोल्यूशन की, तो उसे क्या बोलेंगे, पीएच स्केल। बात समझ में आ रही है। और इसमें जो पीएच स्केल होता है वहाँ पर उसकी जो नंबर होते हैं वो कहाँ से कहाँ तक होते हैं, जीरो टू फोर्टीन वैल्यू तक होते हैं। उसके जो नंबर होते हैं जीरो से लेके फोर्टीन तक वहाँ पर लाइव मतलब उस पर होते हैं वो।
सो, अब हम देखेंगे पीएच के रूल के बारे में, ठीक है। According to the rules of pH scale, अगर पीएच स्केल बनी हुई है तो उस पर क्या-क्या चीज़ें डिनोटेड होती हैं और उसको कॉन्सेप्ट को हम समझेंगे। तो नंबर एक पॉइंट आता है neutral substance have a pH of exactly seven, मतलब कि जिन सॉल्यूशन का अगर पीएच सेवन हो, जिन सॉल्यूशन का पीएच वैल्यू क्या हो सेवन, तो वो सॉल्यूशन कैसे होते हैं, सब्सटेंस सॉल्यूशन या फिर सब्सटेंस कैसे होते हैं, न्यूट्रल, ठीक है। जिन सब्सटेंस या फिर सॉल्यूशन का पीएच सेवन होता है वो कैसा होता है, न्यूट्रल, ठीक है। सेकेंड बात, अगर वो सॉल्यूशन कैसा हो, एसिड हो या फिर एसिड सब्सटेंस हो या फिर एसिड सॉल्यूशन हो, तो उसका पीएच हमेशा लेस देन कैसा रहेगा, सेवन, सात से कम होगा, ठीक है। जैसे कि एच सी एल है और C H three C double H, इसको बोलते हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड और इसको एसिटिक एसिड। तो जिन सब्सटेंस का पीएच कम होगा वो उतना ही ज़्यादा क्या होगा, एसिडिक होगा, ठीक है। अब इसमें देखो एच सी एल और C H three C double O H में इसका पीएच कितना है, वन है, इसका कितना है, फोर। तो इसमें से कौन सा मोर एसिडिक है, जिसका कम पीएच वो ज़्यादा एसिडिक होगा और जिसका ज़्यादा पीएच वो कम, ठीक है। तो C H three C double O H क्या होगा, कम एसिडिक होगा। थर्ड पॉइंट आता है कि बेसिक सोल्यूशन अगर होगा तो पीएच वैल्यू क्या होगी, सेवन से ज़्यादा होगी, ठीक है। जिन सब्सटेंस या फिर सॉल्यूशन का पीएच सेवन से ज़्यादा हो तो वो कैसा सॉल्यूशन होगा, बेसिक, ठीक है। और जिनकी, अ, पीएच वैल्यू ज़्यादा वो उतना ही ज़्यादा क्या होगा, बेसिक होगा, ठीक है। तो जैसे कि, अ, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है या सोडियम हाइड्रोक्साइड है, तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड की पीएच कितनी है, टेन, और सोडियम हाइड्रोक्साइड का पीएच कितना है, फोर्टीन, यानी कि ज़्यादा बेसिक कौन सा है, ये वाला। सो, अब हम पीएच स्केल को समझेंगे, पीएच स्केल होती कैसी है, ठीक है। सो, अब हम पीएच स्केल को समझेंगे, पीएच स्केल होती प्रकार किस प्रकार से है। सो, अब हम पीएच स्केल को समझेंगे, ठीक है, वो किस प्रकार से रिप्रेजेंट होती है उसको देखेंगे, ठीक है। ये क्या है, एक पीएच स्केल आपकी है, क्या है ये पीएच स्केल है आपकी। और इस पे नंबर कहाँ से कहाँ तक है, मैंने बताया था जीरो से फोर्टीन तक होता है, ठीक है। Zero one two three four five six seven, और सेवन आपका बीच में होगा और इधर कितना होगा फोर्टीन, ठीक है। जीरो टू फोर्टीन और सेवन आपका बीच में रहेगा, ठीक है। बात नंबर एक बात। फिर इसमें सेवन जो आपका होगा वो न्यूट्रल पॉइंट होगा, यानी कि अगर यहाँ पर अगर किसी का सब्सटेंस का या फिर सॉल्यूशन का पीएच सेवन आता है तो उसकी प्रॉपर्टी कैसा होगा, वो न्यूट्रल होगा, ठीक है। अगर किसी सॉल्यूशन का पीएच वैल्यू सपोज सेवन आ जाता है, ठीक है, तो जैसे किसी का पीएच सपोज कितना आ गया, सेवन आ गया, ठीक है, तो वो ना तो एसिडिक होगा ना ही बेसिक होगा, ना तो उसमें अम्ल की प्रॉपर्टी होगी ना ही वो क्या होगी, क्षार की प्रॉपर्टी होगी। वो कैसा होगा, न्यूट्रल, यानी कि उदासीन होगा। कैसा होगा, उदासीन, वो न्यूट्रल होगा, ठीक है। और अगर उसका पीएच सेवन से कम हो जाए, अगर किसी सोल्यूशन का मैंने पीएच से स्केल से नापा और उसकी अगर वैल्यू पीएच कितनी आ जाए, सपोज सेवन से कम मान लीजिए फोर आ जाए, तो वो किसमें आ गया, एसिडिक तरफ की। मतलब कि अगर सेवन से कम है तो वो सोल्यूशन किसी प्रॉपर्टी क्या होगी, एसिडिक होगी, ठीक है। तो सेवन से कम है तो वो कैसा हो गया, एसिड, ठीक है। अगर वो पीएच सेवन से ज़्यादा हो जाए, अगर किसी सोल्यूशन की पीएच वैल्यू सेवन से ज़्यादा होगा, सेवन से ज़्यादा मतलब कि कुछ भी हो सकता है, eight nine ten eleven twelve fourteen thirteen, ठीक है, कुछ भी हो सकता है, तो वो सोल्यूशन की प्रॉपर्टी कैसी होगी, बेसिक प्रॉपर्टी, ठीक है। अब यहाँ पर समझने वाली बात है, तो जितनी जितनी पीएच कम होता जाएगा और उसकी जो स्ट्रेंथ है ना, स्ट्रॉन्ग एसिड हो जाएगा। यानी कि अगर उसका पीएच कम हो रहा, यानी कि वन है या टू है फिर जीरो है, तो वो कौन सा एसिड होगा, स्ट्रॉन्ग एसिड होगा। अगर उसका पाँच छः है तो वीक वीक एसिड में आएगा, ठीक, क्लियर हुआ। अगर उसका पीएच वैल्यू फोर्टीन के आसपास है तो वो कैसा होगा, स्ट्रॉन्ग बेस होगा, ठीक है। अगर किसी आ, का पीएच कितना आ जाए फोर्टीन, तो वो कौन सा होगा, स्ट्रॉन्ग बेस होगा, ठीक है। अगर किसी का पीएच आ जाए सपोज वन, तो ये कैसा होगा, स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, ठीक है, प्रबल अम्ल कैसा होगा, स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, प्रबल अम्ल। क्लियर बात हो गई। अगर इधर जाओगे तो एसिडिक स्ट्रेंथ नेचर बढ़ेगा और सेवन से आगे बढ़ोगे तो उसका बेसिक नेचर बढ़ेगा, ठीक है। अगर सेवन से कम जाओगे तो concentration of H plus ion क्या होगी, बढ़ेगी। ये क्या है, H plus ion concentration क्या होगी, इंक्रीज करेगी। अगर सेवन से जा, आगे जाओगे seven eight nine ten eleven twelve, तो concentration of O H hydroxide ion क्या होगी, इंक्रीज करेगी, ठीक है। समझ में आई बात। सेवन पर आपका न्यूट्रल, सेवन से ज़्यादा आपका बेसिक प्रॉपर्टी, सेवन से कम आपका एसिडिक प्रॉपर्टी, ठीक है। और सेवन से कम उसका H plus concentration बढ़ेगी और सेवन से ज़्यादा किसकी ओ एच माइनस कंसंट्रेशन क्या होगी, इंक्रीज करेगी। तो ये हमारी क्या थी, पीएच स्केल। इसको बना लीजिए आप अपने कॉपी पे जल्दी से। अब यूनिवर्सल इंडिकेटर की बात करेंगे। यूनिवर्सल इंडिकेटर को हिंदी में बोलते हैं सार्वत्रिक सूचक सूचक। अब यूनिवर्सल इंडिकेटर की अब हम बात करेंगे, ठीक है। यूनिवर्सल इंडिकेटर क्या होते हैं और इसको हिंदी में बोलते हैं सार्वत्रिक सूचक, ठीक है। तो क्या होती है यूनिवर्सल इंडिकेटर? देखो, जैसे आपने पढ़ा था सबसे पहले शुरुआत चैप्टर में लिटमस के बारे में, ठीक है। लिटमस थे, इंडिकेटर पढ़े थे, ठीक है, जो हमें बताते हैं कि सोल्यूशन आपका कैसा है, एसिड हो फिर बेस हो। क्लियर बात हो रही। मैंने सबसे पहले स्टार्टिंग में हमने लेक्चर पढ़ा था जिसमें था आपके इंडिकेटर के बारे में, ठीक है। और इंडिकेटर कैसे होते हैं, लिटमस का होता है, ठीक है, लिटमस होता है आपका, है ना, मिथाइल ऑरेंज, फिनोप्थिलीन, ये सब क्या होते हैं, इंडिकेटर्स होते हैं, ठीक है। हमने सब पढ़े थे ये बात। अब देखो इन लिटमस और फिनोप्थिलीन या फिर मिथाइल और मिथाइल ऑरेंज, इन सब इंडिकेटर के द्वारा ये तो बता सकते हैं कि आपका सोल्यूशन एसिड है कि बेस है। समझ रहे हो ना, कि लिटमस हो या फिर मिथाइल ऑरेंज हो या फिर फिनोल्फ्थलीन हो, इन सब के द्वारा ये तो बता सकते हैं कि आपका सोल्यूशन एसिड है कि बेस है, बट उससे एक बात नहीं बता सकते कि वो स्ट्रॉन्ग एसिड है कि वो वीक एसिड है। समझ रहे हो ना मैं क्या बोल रहा हूँ, कि अगर वो सोल्यूशन अगर एसिड है बेस है वो तो हम बता सकते हैं लिटमस से, बाय द यूज ऑफ कैसे लिटमस पेपर को डालेंगे इस एसिड के अंदर। अगर लिटमस पेपर को डालो एसिड में, तो जैसे किसी लिटमस पेपर को एसिड में डालोगे तो वो क्या करेगा, ब्लू ब्लू कलर से किसमें कन्वर्ट चेंज हो जाएगा आपका, रेड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो हम बता सकते हैं कि वो एसिड है। अगर वो बेस होगा तो रेड से किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ब्लू में। क्लियर बात हो गई। तो आप लिटमस से या फिर आपका फिनोल्फ्थलीन हुआ या आपका मिथाइल ऑरेंज हुआ, वहाँ से ये तो बता सकते हैं कि वो आपका एसिड है कि बेस, लेकिन आप ये नहीं बता सकते कि वो स्ट्रॉन्ग है कि बेस वीक है। तो उसके लिए हम लोग यूज करते हैं यूनिवर्सल इंडिकेटर। क्या यूज करते हैं, यूनिवर्सल इंडिकेटर। क्या होते हैं यूनिवर्सल यूनिवर्सल इंडिकेटर? ऐसे इंडिकेटर जो क्या करेंगे, आ, वो बता सकेगा कि कितनी स्ट्रेंथ है एसिड की या फिर कितनी स्ट्रेंथ है बेस की। बात समझ में आई। Measure the strength of acid solution और base solution by the use of special type of indicator called universal indicator. मतलब कि किसी भी एसिड सोल्यूशन की या फिर बेस सोल्यूशन की क्या करें, स्ट्रेंथ बता बता सके किसी स्पेशल इंडिकेटर के द्वारा, उसे बोलेंगे क्या, यूनिवर्सल इंडिकेटर। समझ में आई बात। तो यूनिवर्सल इंडिकेटर बनता कैसे है, वो अलग अलग इंडिकेटर को मिक्सचर के द्वारा बनता है, उसकी अलग अलग डाई यूज कर जाते हैं, उसमें लिटमस भी होता है, उसमें फिनोल्फ्थलीन होगा, उसमें मिथाइल भी होगा, ठीक है। और यूनिवर्सल इंडिकेटर दो प्रकार से एडजस्ट होता है, देखो सॉल्यूशन फॉर्म में भी होता है और और पेपर फॉर्म में भी होता है। तो जो यूनिवर्सल इंडिकेटर में क्या होते हैं, जैसे ये इस प्रकार से चिट होती है, ठीक है, और उस पर अलग अलग कलर छपे होते हैं। अभी हम आपको दिखाएंगे, उस पर अलग अलग कलर, अभी आपको स्क्रीन में एक डायग्राम दिखेगा, उसमें आप देख सकते हो। तो उसमें क्या होते हैं, अलग अलग कलर दिखे दिखाई देते हैं। तो जैसे कि आप उसको लिटमस पेपर को पेपर को फाड़ोगे और सोल्यूशन में डालोगे, जैसे कलर चेंज होगा उस कलर को उस टेबल पे चेंज मैच कराएंगे, ठीक है। तो जिस पे नंबर है मैच करे उस नंबर को अगर वो सेवन से ज़्यादा है तो बेसिक सोल्यूशन हो गया, अगर सेवन से कम होगा तो क्या होगा, वो एसिडिक सोल्यूशन होगा। क्लियर बात हो यूनिवर्सल इंडिकेटर, है ना। तो नॉर्मल इंडिकेटर होगा लिटमस वगैरह, उससे तो ये बता सकते हैं कि एसिड है कि बेस है, बट ये बट ये नहीं बता पाओगे कि वो क्या हो, वीक है कि स्ट्रॉन्ग, ये नहीं बता पाएंगे। तो उसके लिए क्या यूज करते हैं हम लोग, यूनिवर्सल इंडिकेटर। सही है। जैसे कि एग्जाम्पल है विनेगर और सल्फ्यूरिक एसिड, विनेगर भी एसिडिक होता है और सल्फ्यूरिक एसिड भी एसिड होता है, लेकिन उसमें ये नहीं पता कौन सा बेसिक वीक है स्ट्रॉन्ग है। तो उसके लिए क्या यूज करोगे, यूनिवर्सल। तो कौन सा स्ट्रॉन्ग होता है, सल्फ्यूरिक एसिड स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग होता है, विनेगर क्या होता है, वीक एसिड होता है। क्लियर बात हो रही है ना आपकी, इसको नोट करो जल्दी से आप लोग।
सो, अब हम पीएच की सो अब हम देखेंगे इंपॉर्टेंस ऑफ पीएच, मतलब पीएच का फ़ायदा क्या है। हमने पीएच पढ़ लिया, उसका यूज कैसे करेंगे, उसका हमारी डेली लाइफ में क्या काम है, वो हम देखेंगे पीएच की इम्पोर्टेंस। ठीक है, तो क्या इंपॉर्टेंस होती है पीएच की? अक्सर देखा होगा आपने, जो हम लोग आ, कुछ भी फूड खाते हैं उसमें पीएच जो होना बहुत ज़रूरी है। यानी पीएच वैल्यू भी हमारे बॉडी के लिए क्या करे, डिपेंड करती है, हमारे नेचर के लिए पीएच का बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, जैसे पहला वाला पॉइंट पढ़ेंगे हम लोग, अलग अलग पॉइंट्स में पढ़ेंगे, तो पहला पॉइंट सब पढ़ेंगे पीएच के लिए, pH in our digestive system. ठीक है, जैसे हम लोग खाना खाते हैं तो हमारा पीएच, हमारे स्टमक यानी कि पेट, स्टमक के अंदर क्या होता है, एक एसिड निकलता है। कौन सा एसिड निकलता है? Hydrochloric acid. कौन सा एसिड निकलता है? Hydrochloric acid. क्लियर बात, स्टमक के अंदर जब हम खाना खाते हैं तो एसिड निकलता है, कौन सा? Hydrochloric acid. कभी कभी क्या होता है, हम जब ज़्यादा खाना खा लेते हैं या फिर किसी शादी वादी में गए या फिर हमने खूब समोसे वमोसे खा लिए या फिर कुछ और खा लिया और छोले भटूरे वगैरह कुछ भी, तो उल्टा सीधा खाने से क्या होता है, हमारे स्टमक में एसिड बढ़ जाता है। <laughs> तो एसिड बढ़ने की वजह से क्या होता है, तो पेट में कभी कभी दर्द होने लगता है, यानी कि हमारे पेट में पेट में पेन होने लगता है ना। तो क्यों ऐसा क्यों हो रहा? क्योंकि जब हमने खाना खाया और ठीक है, नॉर्मल खाना खाने पर ठीक है, पर आपने कुछ एक्सेस खा लिया, कुछ ज़्यादा खाना खा लिया, ठीक है, कुछ टेस्टी मिल गया चाउमीन वाउमीन, तो खाने के बाद उसमें क्या हो जाता है, थोड़े एसिड की मात्रा क्या करती है, बढ़ जाती है। जब एसिड बढ़ जाएगा तो आपका पेट में पेन होने लगेगा। तो उस केस के हम लोग क्या करते हैं, या फिर हम लोग इनो लेते हैं, या फिर किसी दुकान पे कहीं डाइजीन खरीदे, या फिर डाइजीन का यूज करते हैं, जो डाइजीन आती है फिर एक चम्मच लेते हैं और उसको पी लेते हैं, तो थोड़ी देर बाद क्या होता है, वो हमें आराम देता है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि देखो डाइजीन क्या होता है, बेसिक नेचर होता है, जो एंटी, उसको बोलते हैं एंटा एसिड। एंटा एसिड मतलब कि जिनकी प्रॉपर्टी कैसी हो, बेसिक नेचर हो, जिसको हम बॉडी के अंदर जिसको हम खा सकते हैं, बहुत हाई बेस बेस नहीं होता जो हमें नुकसान करे, नॉर्मल बेस होता है। ठीक है, तो जैसे हमारे एसिड बढ़ गया पेट में, तो हम लोग क्या करेंगे, कोई एंटा एसिड यूज करेंगे, जैसे डाइजीन यूज कर लिया। डाइजीन क्या करेगा, उसमें बेस का, उसमें बेस है ना, वो बेस क्या करेगा, उस पेट के एसिड से रिएक्ट करेगा। ठीक है, उस बेस के वो हाँ, जो आपका एंटा एसिड है, ये जो बेस है इसके अंदर है, वो एसिड से रिएक्ट करेगा, है ना। जब एसिड से रिएक्ट करेगा बेस, तो वो क्या बनाएगा, सॉल्ट बनाएगा और और वाटर बनाएगा ना। तो ये साल्ट बन जाएगा, तो वो आपका पेट क्या होगा, न्यूट्रल हो जाएगा। अभी उसमें एसिड था, है ना, अभी उसमें मच्छर क्या कर रहा है, तो अभी उसमें एसिड था, जब उसमें डाइजीन यूज किया आपने बेसिक नेचर, तो उसके रिएक्ट करने के बाद उसमें क्या बनेगा, वो सॉल्ट बनेगा, यानी कि उसकी जो प्रॉपर्टी पीएच आपके अब उसकी कम हो गई, तो आपका पेट में दर्द क्या हो जाता है, कम। अगर तुम्हारे पास सपोज डाइजीन वगैरह कुछ भी ना हो और खाना खा लिया कुछ ज़्यादा, कुछ शादी वादी खाना, शादी में गए और खूब भरपेट खाना खाया कि और पेट में दर्द होने लगा फिर आपके, तो उस केस में अगर पा, तुम्हारे पास अगर डाइजिन नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो क्या करो, बेकिंग सोडा किचन में जाइए और बेकिंग सोडा का थोड़ा थोड़ा थोड़ी मात्रा में ले लीजिए। तो बेकिंग सोडा भी क्या होता है, बेसिक नेचर का होता है। बेकिंग सोडा जो होता है ना, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट होता है ना, वो क्या करेगा, उससे रिएक्ट करेगा और वो भी क्या करेगा, उसको न्यूट्रल कर देगा, तो आपका पेट दर्द कम हो जाएगा। ठीक है, इसको नोट कर लीजिए। सो नेक्स्ट पॉइंट है कि pH change as a cause of tooth decay. मतलब कि ऐसा होता है कभी-कभी हमारे माउथ में अगर पीएच की वैल्यू अगर कम हो जाती है तो उसकी वजह से हमारा जो दांत है ना वो टूटना स्टार्ट हो जाती है, यानी कि वो क्या हो जाती हैं, ख़राब होना स्टार्ट हो जाती है, समझ लीजिए। डिकेइंग मतलब ख़राब होना। सो अगर हमारे दांत, अगर, अगर हमारे जो माउथ है ना ये है ना, तो अगर उसमें पीएच की वैल्यू अगर कम हो जाए किसी कारण, हम बताएंगे किसकी वजह से, अगर वो पीएच वैल्यू कम हो जाए आपकी तो क्या होगा, उसकी वजह से आपके दांत क्या हो जाएंगे, टूट, ख़राब होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो इस केस के केस में हम लोग क्या यूज करते हैं, टूथपेस्ट। टूथपेस्ट में मतलब क्या होता है, आ, बेस होता है। टूथपेस्ट अगर होगा तो उसमें क्या होते हैं, बेस डला होता है ना। जैसे माउथ में अगर हमारे एसिड होगा और हमने टूथपेस्ट यूज किया, टूथपेस्ट में क्या होता है, बेस, तो माउथ के एसिड से रिएक्ट करेगा वो, है ना, तो इसको क्या करेगा वो न्यूट्रलाइज कर देगा, है ना, न्यूट्रलाइज कर देगा। क्लियर बात हो रही है ना कि हमारे जो माउथ में क्या होता है, एसिड होता है, अगर हम टूथपेस्ट यूज करेंगे तो वो क्या करेगा, उसको न्यूट्रलाइज कर देगा, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सो, ऐसा क्यों होता है, एसिड क्यों बनता है? जैसे हम लोग कुछ शुगर वाला फूड खाते हैं ना, कुछ शुगर वगैरह वाला फूड, जैसे चीनी वगैरह वाला आइटम कुछ भी खाओगे तो उसका जो हमारे माउथ में एक बैक्टीरिया होता है, ठीक है, वो बैक्टीरिया क्या करता है, उस शुगर से रिएक्शन करने के बाद उसको एसिड में कन्वर्ट करता है। वो एसिड का नाम होता है लैक्टिक एसिड। क्या नाम होता है, लैक्टिक एसिड। ठीक है, ये लैक्टिक एसिड क्या करता है, हमारे माउथ में होता है। अगर ये लैक्टिक एसिड की स्ट्रॉन्ग, अगर ये लैक्टिक एसिड की स्ट्रेंथ क्या बढ़ जाए ना, तो स्ट्रेंथ बढ़ेगी तो आपका माउथ में क्या करेगा वो आपके जो जो दांत सब वाइट वाइट पार्ट दिख रहे हैं ना, इनेमल, इनेमल होता है, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इनेमल। क्या आ गया वो, हाँ इनेमल बोलते हैं, ठीक है। तो ये किस किस मटेरियल का बना होता है, कैल्शियम फॉस्फेट का। जो एसिड है ना वो कैल्शियम फॉस्फेट से रिएक्ट करेगा और उसको क्या करना, ख़राब करना स्टार्ट करेगा। तो जब भी हम लोग खाना खाएं तो क्या करें, खाना खाने के बाद मुंह को थोड़ा सफाई कर दें, उसकी वजह से क्या होगा, वहाँ पर जो आपका एसिड वगैरह जो बन रहा था वो साफ हो जाएगा। उससे क्या होगा, आपको आपका डिकेइंग नहीं होगा, आपका जो दांत है ना वो प्रॉब्लम नहीं करेगा। समझ में आई, क्लियर बात हो रही, इसको नोट कर लीजिए आप लोग। सो नेक्स्ट पॉइंट है इसका कि प्लांट्स और एनिमल्स अगर जो हमारे, सो नेक्स्ट पॉइंट थ्री है, plants and animals are sensitive to pH change. अगर क्या हो जाए, प्लांट्स जहाँ पर लगे हैं अगर वहाँ पीएच थोड़ा चेंज हो जाए, मतलब प्लांट किस में लगे होते हैं, सॉइल में लगे होते हैं, अगर सॉइल की वैल्यू यानी कि पीएच की वैल्यू वहाँ पर अगर कम या ज़्यादा होती है तो उससे भी उसको क्या होता है, नुकसान हो जाता है, यानी कि जो प्लांट्स आपका ख़राब हो जाएगा। क्लियर बात।
तो ऐसे केस में क्या होता है, जैसे अगर किसी सॉइल का, मिट्टी का अगर पीएच वैल्यू कम हो जाए तो एसिडिक सोल्यूशन हो जाएगा, मतलब एसिड एसिड हो जाएगा वो। तो इस केस में हम लोग क्या करते हैं, वहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ डालते हैं जो क्या करे उस एसिड की स्ट्रेंथ को कम कर दे, है ना। वही करेंगे ना, अगर सोल्यूशन है अपनी की सॉइल है आपकी, अगर वहाँ पर एसिड बढ़ जाए तो क्या करेंगे हम लोग ऐसी चीज़ डालेंगे जो बेस प्रॉपर्टी का होगा, तो वो उसकी स्ट्रेंथ को क्या करेगा, कम कर देगा, जिससे आपकी सॉइल क्या करेगी, ठीक रहेगी। तो ऐसी बेस प्रॉपर्टी वाली चीज़ें होती हैं, जैसे कि कुछ क्विक लाइम मिला दिया, है ना, क्विक लाइम मिला दिया, या फिर स्लेक्ड लाइम, चौक वगैरह पाउडर, ठीक है। तो उससे क्या हो जाएगा, अगर ऐसे सब चीज़ों को अगर उसमें डाल दोगे या फिर क्विक लाइम डालो, चूना वगैरह, है ना, तो उससे प्रॉपर्टी उसका एसिडिक नेचर कम हो जाएगा, जिससे सॉइल आपकी ठीक रहेगी। या फिर अगर आपकी सॉइल की प्रॉपर्टी बेसिक नेचर में बढ़ जाती है तो हम क्या करते हैं, उसमें खाद डाल दे देते हैं, मतलब जो देसी खाद होती है जिसे बोलते हैं मैन्योर, ठीक है, या फिर कंपोस्ट डाल दो, है ना, जो मैंने पढ़ा था वर्मी कंपोस्ट वगैरह क्लास नाइन में पढ़ा था। तो वो सब चीज़ें डालने से क्या होती है, उस उस सॉइल की मिट्टी की जो बेसिक स्ट्रेंथ है वो कम हो जाती है, तो हमारी सॉइल क्या हो रहा है कि ठीक रहेगी। ऐसी जो हम लोग कभी कभी क्या होता है, एसिड रेन वगैरह आपने पढ़ा होगा ना पहले, एसिड रेन क्या होती है, जब हमारी एसिड अगर एसिड जो रेन हो रही है ना, उसमें अगर किसी प्रकार से जो पॉल्यूशन होता है उसको अगर वो मिक्स हो जाए तो एसिड की स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, जिससे वो पानी की जो जो बारिश हो रही है ना उसका पीएच वैल्यू पाँच फाइव पॉइंट सिक्स से कम हो जाता है, जिससे स्ट्रेंथ एसिड की बढ़ जाएगी, तो वो हमारे लिए बॉडी के लिए क्या होता है, नुकसानदायक होता है। बात समझ में आई। तो अगर वो एसिड रेन किसी लेक वगैरह यानी कि किसी झील में पानी है और उस पर एसिड रेन होती है, तो वो एसिड रेन होने के बाद उस लेक के वाटर में भी क्या करेगा, एसिड की मात्रा को बढ़ाएगा, स्ट्रेंथ बढ़ाएगा, जिससे क्या करेगा वहाँ जो फिश वगैरह है वो मरने के चांसेस हो जाते हैं, ठीक है। तो कभी कभी क्या होता है, ऐसे बड़ी लेक है तो वहाँ पे अगर आ, उसकी लेक के आ, लेक में एसिड की स्ट्रेंथ बढ़ जाए तो कुछ आ, तो कुछ बेसिक नेचर वाली प्रॉपर्टी को बढ़ा डालते हैं, जैसे कि ये आपका हो गया कैल्शियम कार्बोनेट, वो बेसिक नेचर का होता है, और लेक में क्या है आपका एसिड, तो वो क्या करेगा उसको न्यूट्रलाइज करेगा। न्यूट्रलाइज करने से क्या होता है, उसके जो, जो एक्वाटिक एनिमल्स हैं ना वो सेफ रहते हैं। क्लियर बात, इसको नोट करो।